प्रधानमंत्री को अनपढ़ कहना, और इनकी पार्टी में खुद कितने पढ़े लिखे हैं ये देख लें। क्या पढ़ लिख करके इन्होंने यही किया, अनपढ़ जैसा काम किया। इन्होंने जो एजुकेशन दी है वो दारू पीने की, दारू पिलाने की। जब दूसरा कोरोना का लग रहा था उस समय शराब के ठेके बांटे जा रहे थे पैसे लेकर के। लादेन भी क्वालिफाइड हाईली था, अफजल गुरु का नाम रहा, वो भी हाईली क्वालिफाइड था। इस देश में जब भी बंटवारे की या कोई बात हुई है तो उसमें भी हाईली क्वालिफाइड रहे। जिन्ना बहुत काबिल थे और जिन्ना ने ही भारत को बंटवाया था। एजुकेशन के स्तर को केजरीवाल ने दिल्ली में बर्बाद किया। मैं आपको बता रहा हूँ, कई हज़ार टीचरों की सैलरी नहीं मिली, कई स्कूलों में अपॉइंटमेंट नहीं हुए, काफ़ी पैसा लिया गया घूस का, अपॉइंटमेंट का नहीं हुआ। कि प्रधानमंत्री बनने के ख्वाब अब टूट चुके हैं, ये दिल्ली में कमज़ोर हो गए हैं। और अगर ये इतने बड़े थे तो ये रेहड़ी वालों को, उनको फुटपाथ को सड़क बोलते हैं, इससे ज़्यादा दुखद क्या होगी। तेरा नाम धोखा रख दूं, वो गाना इनके ऊपर बिल्कुल फिट होता है। इन्होंने अन्ना को धोखा दिया, इन्होंने कुमार विश्वास को दिया, मतलब तमाम लोगों को धोखा देते हुए, और हकीकत है इन्होंने जैन साहब को और Sisodia को भी निपटाया, अब ये sanjay singh को निपटाने चाह रहे हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। राजधानी दिल्ली में डिप्टी सी एम Manish Sisodia की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी बौखलाई हुई है। एक के बाद एक बयान सामने आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर केंद्रीय जांच एजेंसियों पर हमले जारी हैं। इस बीच केजरीवाल का एक ऐसा बयान सामने आया है जो कि साफ तौर पर बताता है कि ये तिलमिलाहट है आम आदमी पार्टी की जो दिखाई दे रही है। प्रधानमंत्री को उन्होंने अनपढ़ करार दिया है। इस पूरे मामले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं अजय पत्रकार जी, उनसे बातचीत करेंगे। सर, स्वागत है आपका। मेरा पहला सवाल ये है कि Sisodia की गिरफ्तारी हुई है और केजरीवाल ये कह रहे हैं कि जिस दिन उन्हें गिरफ्तार किया गया उसी दिन मैंने समझ लिया था कि प्रधानमंत्री जो हैं वो अनपढ़ हैं, वो कम पढ़े लिखे हैं। क्या कहेंगे इस पर आप?
केजरीवाल जी ने जो अनपढ़ बोला है, तो आपको एक चीज़ और बता दें कि जो मोदी जी हैं वो पोस्ट ग्रेजुएट हैं और अनपढ़ कहना थोड़ा सा शोभा नहीं देता। हम आपको एक चीज़ और बता दें, इसी देश में प्रधानमंत्री इंदिरा जी भी थी, उनकी पढ़ाई का पता नहीं चला था, उनकी भी कोई बहुत ज़्यादा एजुकेशन नहीं थी। पूरब के एक प्रदेश की मुख्यमंत्री हैं, उनकी भी एजुकेशन ज़्यादा नहीं है, परंतु खैर उन्होंने किसी तरह से टेक्निकल एजुकेशन अपना पा ली टेक्निकल तरीकों से।
एक चीज़ है कि केजरीवाल जी को एक चीज़ का ध्यान देना चाहिए कि पोथी पढ़ पढ़ जुग मोया पंडित भया ना कोई, पोथी पढ़कर जुग मोया पंडित भया ना कोई, इस चीज़ को उन्हें ध्यान रखना चाहिए। और कबीरदास ने बहुत पहले ये कह दिया है, और कबीर को चूँकि वो मानते भी हैं, कुछ जगह वो लोग भी कर चुके हैं, तो उनको इस चीज़ का। दूसरा उन्होंने एक चीज़ और बोली है कबीरदास ने, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित हो। ये दारू बिकवाने से या ऐसे चिल्लाने से इससे कोई प्रेम नहीं बढ़ता है। और एजुकेशन क्या है, एजुकेशन को समझना ज़रूरी है। एजुकेशन है संस्कार डालना, आदमी को क्रमबद्ध एक अध्ययन देना, संस्कार डालना, हर चीज़ की जानकारी देना, ये एजुकेशन है। और जहाँ तक कहीं कहीं ऐसा भी अधिकतर आतंकवादी हाईली क्वालिफाइड है, इवन लादेन भी क्वालिफाइड हाईली था। कई लोग ऐसे हैं कई राष्ट्रों में जो डिस्टर्ब किए हुए हैं, अगर आप उनका पता लगाएंगे, कई आतंकवादी या कई लोग जो आतंकवादी गतिविधियों में रहे, जैसे अफजल गुरु का नाम रहा, वो भी हाईली क्वालिफाइड था। मेमन बंधु थे, वो भी हाईली क्वालिफाइड थे। बॉम्बे के कुछ चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, वो लोगों ने भी आतंकवादी कार्रवाइयाँ की। अभी कई लोग जेल में बंद हैं, कई बड़े बड़े लोग वो हाईली क्वालिफाइड रहे, मगर उनका कहीं आतंकवाद से, हकीकत है आतंकवाद या विध्वंसक जितनी भी बड़ी गतिविधियां हुई हैं उसमें हाईली क्वालिफाइड लोग रहे। इस देश में जब भी बंटवारे की या कोई बात हुई है तो उसमें भी हाईली क्वालिफाइड रहे। जिन्ना बहुत काबिल थे और जिन्ना ने ही भारत को बंटवाया था, और भारत के बंटवाने में जिन्ना भी थे, नेहरू भी थे, दोनों बहुत काबिल थे। नेहरू भी बैरिस्टर थे, वो भी बैरिस्टर थे, बस अंतर यह था कि जिन्ना उस ज़माने में आठ हज़ार रुपये उनको मिलते थे। नेहरू जी का प्रैक्टिस की बात बहुत कम सुनी गई है। मोतीलाल नेहरू बहुत बड़े बैरिस्टर थे, हालांकि उनका देश के प्रति वो रहा, मगर ऐसा नहीं कि वो कोई अलगाववादी या वो हों। और अनपढ़ की जो बात ये कह रहे हैं ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। किसी प्रधानमंत्री को अनपढ़ कहना, और इनकी पार्टी में खुद कितने पढ़े लिखे हैं ये देख लें, क्या पढ़ लिख करके इन्होंने यही किया, अनपढ़ जैसा काम किया। कितने वहाँ से आई I T में स्टूडेंट आए उनके, उसमें कितने कंपटीशन क्वालिफाई, इन्होंने कंपटीशन के लिए कुछ कराया, इन्होंने स्टूडेंट को आई ए एस या I P S या एम बी ए के लिए कुछ कराया, या एजुकेशन इन्होंने जो एजुकेशन दी है वो दारू पीने की, दारू पिलाने की। जब दूसरा कोरोना का लग रहा था उस समय शराब के ठेके बांटे जा रहे थे पैसे लेकर के।
तो ये चीज़ कहना थोड़ा सा कि अनपढ़ अनपढ़ को ये समझें, फिर कबीरदास को इनके दोहे को याद करना पड़ेगा, ये उस पर अमल करें कि ढाई आखर प्रेम का पढ़े जो पंडित होए, पोथी पढ़ पढ़ जुग मया पंडित मोया न कोय। यही पोजीशन आज इनकी है, इनको इनको इससे सीख लेनी चाहिए। केजरीवाल जी की अपनी महत्वाकांक्षा है, केजरीवाल जी का जो सपना है, एक ख्वाब है, वो प्रधानमंत्री पद का है। एक बार ये बड़े अच्छे कपड़े पहन के जब मुख्यमंत्री बन गए थे, अपनी फैमिली के साथ छब्बीस जनवरी को राष्ट्रपति भवन, राष्ट्रपति जी के उसमें गए परेड में, और वहाँ बगल में खड़े होकर के ये भी सलामी लेना चाह रहे थे, तो इनको हल्का सा झिड़का गया था, तो ये थोड़ा सा पीछे हुए थे। तो उनका हमेशा है, रोज़ाना जब भी सुबह सो के उठते हैं और रात रात ग्यारह बजे के बाद वो अपने को प्रधानमंत्री के तरीके देखते हैं। जब सुबह उठते हैं तो वो ये देखते हैं कि हम प्रधानमंत्री नहीं है। दूसरा, अभी उनको फ्रस्ट्रेशन की वजह है कि फ्रस्ट्रेशन में उनके जैन साहब चले गए, जेल में चले गए, Sisodia चले गए, संजय के भी नाम चल रहा है, और जो पोजीशन है बहुत बुरी तरीके चारों तरफ से केजरीवाल जी घिर रहे हैं। केजरीवाल जी अभी यथार्थ में आ गए थे कि उनको प्रधानमंत्री बनना इतना आसान नहीं है, मगर फिर भी उनको एक प्रकार से जैसे ये सब ख्वाब ऐसे होते जिसके झटके आते रहते, वो उनके एक प्रकार से झटका आना। दूसरे, आपके जो बयान इस समय आ रहे हैं जिस तरह से <clears throat> कि अभी जैसे sanjay singh ने बयान दिया, तमाम लोगों ने दिया, तो आप पार्टी में अभी एक मीटिंग हुई थी तो उसमें कई लोगों ने विरोध भी किया। अभी जब उनकी वो हुई तो कुछ विधायकों में भी आक्रोश है, उनके सभासदों में भी आक्रोश है। अभी वहीं पे ही इन्हीं के एक नेता ने इनके उसके लिए कहा था, हर साख पे उल्लू बैठे हैं, हर साख पे उल्लू बैठे हैं, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा। हर साख पे उल्लू बैठे हैं, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा, बर्बाद गुलिस्ता को करने को एक ही उल्लू काफ़ी होगा, बर्बाद गुलिस्ता करने को एक ही उल्लू काफ़ी होगा। आज सियासत में जो इस तरह के सब आरोप लग रहे हैं, एक प्रधानमंत्री जैसी गरिमा के पद पे अगर आप अगले को बेवकूफ़ कहें, कम पढ़ा लिखा कहें, तो बड़ी। अब इन्होंने जो नोटबंदी की बात की, तो नोटबंदी के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो ये उनका देख लें, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री का अभी का बयान देख लें। दूसरी बात जरदारी का देख लें, जरदारी ने एक बयान दिया था, बिलावल भुट्टो ने भी एक जगह कहा था कि नोटबंदी बहुत बढ़िया। अब आप आइए कि मोरारजी देसाई भी चाहते थे नोटबंदी, उस समय पार्टी में डिस्प्यूट हो गया।
सर, हम नोटबंदी पर आएंगे, लेकिन जो हम बात कर रहे हैं आम आदमी पार्टी की, हाँ, लेकिन सवाल ये है कि वो ये कह रहे हैं कि Sisodia शिक्षा मंत्री थे, उन्होंने दिल्ली में एक बड़ा बदलाव शिक्षा के क्षेत्र में किया और उनकी गिरफ्तारी पर उन्हें लगा कि देश का जो प्रधानमंत्री है वो पढ़ा लिखा होना चाहिए।
हाँ, वही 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 मैं कह रहा हूँ।
तो क्या जो आई I T में जाकर पढ़ाई करके जो केजरीवाल जिस तरह की बातें करते हैं वो बेहतर है या जिस, जिस तरीके से प्रधानमंत्री विदेशों में जाकर भारत का, का मान बढ़ाते हैं?
देखिए देखिए अब आपको बताना है, जहाँ शिक्षा की बात है, एजुकेशन के स्तर को केजरीवाल ने दिल्ली में बर्बाद किया। मैं आपको बता रहा हूँ, कई हज़ार टीचरों की सैलरी नहीं मिली, कई स्कूलों में अपॉइंटमेंट नहीं हुए, काफ़ी पैसा लिया गया घूस का, अपॉइंटमेंट का नहीं हुआ, स्वास्थ्य विभाग के उसमें नहीं लिया गया, कई कर्मचारियों को हटाया गया। आपको इन्हीं के रिठाला के एक विधायक ने रिठाला के एक विधायक ने आरोप लगाया था कि ये ठेके पे सारी व्यवस्था चल रही है, पूरा मंत्रिमंडल पूरा वो ठेके पे चल रहा। और जहाँ तक एजुकेशन की बात है, एजुकेशन का स्तर गिरा है, वहाँ पे कमीशनबाजी हुई है, तमाम उनका नियुक्ति नहीं हुई। और ये बिल्कुल ये सिर्फ ये कह करके एक श्रेय लेना चाह रहे हैं केजरीवाल जी। और जहाँ तक बेवकूफ़ कहना प्रधानमंत्री के लिए ये शोभा नहीं देता। इन्होंने एक चीज़ और बोली है थाली बजाने का, तो मैं आपको बता रहा हूँ, यही केजरीवाल ने कहा था कि मैं दीपावली में अक्षरधाम मंदिर पर रहूँगा, सारे लोग दिल्ली वासी उसमें लाइव वो देखें और हमारे साथ मिल के पूजा करें और खुशहाली होगी। अगर उन्होंने ताली बजवा दी तो उनका ताली बजाने का यह था कि एक एकता रहे, लोगों की will power strong हो। उस समय चूँकि ये पोजीशन थी, लोगों के अंदर निराशा थी, और ये एक साइकोलॉजिकल वो है कि ताली बजाने से एग्जर्शन दूर होता है। और आप समझ लीजिए कि ये फिजियोथेरेपी की एक एक्सरसाइज है जिसके लिए वर्ल्ड के बहुत बड़े डॉक्टर ने भी अभी बोला था कि उससे क्या है, डेड सेल बाहर झड़ती हैं और आदमी के अंदर एक एक नया वो आता है। इसीलिए जैसे सिगरेट का लोग कस पी करके ऐसे करते हैं तो हल्का सा उनके झटका होता है और उनको थोड़ा सा फ्रेशनेस आती है। ताली बजाने से भी साइकोलॉजिकल ये है, ये कोई वो वो नहीं है कि एक रिलीजियस। तो ये था कि सबके अंदर एक टीम भावना लाना, ये था। तो जो है ये फ्रस्ट्रेशन में है आप पार्टी, और आपके लिए मैंने आपको बता दिया, उन्हीं के एक उसने कहा था जो वही हर साख पे उल्लू बैठे, मैं नहीं कह रहा हूँ, उन्हीं के लोगों ने कहा कि हर साख। तो वास्तव में ये पोजीशन है। दूसरी बात, इनके प्रधानमंत्री बनने के ख्वाब अब टूट चुके हैं, ये दिल्ली में कमज़ोर हो गए हैं। और अगर ये इतने बड़े थे तो ये रेहड़ी वालों को, उनको फुटपाथ को सड़क बोलते हैं, इससे ज़्यादा दुखद क्या होगी। पता फुटपाथ बना दिया, कहते हैं सड़क बनवा दिया। दूसरी, इन्होंने जो है हर तरह से स्तर को बहुत बिगाड़ा है। और शराब के लिए यहाँ की महिलाएं जानती हैं उनके पतियों कितना वो घर बर्बाद हुए। और दूसरी जो कोरोना लहर की बात कर रहे हैं, उसी कोरोना में इन्होंने लोगों को भगाया है यहाँ से, दिल्ली से।
दिल्ली से भगाया है कि हमारा दिल्ली छोड़ के जाओ, इलाज नहीं कर पाए। उस बार लूट मार हुई, जो जा रहे थे उनसे बहुत पैसे लिए गए, उनको ज़बरदस्ती ट्रेन लगा, उनसे पैसे भी लिए गए, किराए के पैसे लिए गए, भेजने के पैसे लिए गए। ये केजरीवाल ने किया। तो केजरीवाल का जो आप कहना है कोरोना वाली बात भी इनकी उचित नहीं रही, नोटबंदी भी नहीं, बेवकूफ़ भी नहीं, बेवकूफ़ वाली। हाँ ये है कि इनको बेवकूफ़ बना पाना बहुत मुश्किल है। ये चतुर चकर सुजान है और इनको बेवकूफ़ बना पाना, यही एक वजह है कि करोड़ों रुपए का घपला हुआ उसमें। और आज भी ये सबको एक गाना है कि धोखा, तेरा नाम धोखा रख दूं, वो गाना इनके ऊपर बिल्कुल फिट होता है। इन्होंने अन्ना को धोखा दिया, इन्होंने उनको उनको थल सेना अध्यक्ष वी के सिंह जो को धोखा दिया, इन्होंने कभी विश्वास को धोखा दिया, कुमार विश्वास को दिया, मतलब तमाम लोगों को धोखा देते हुए। और हकीकत है इन्होंने जैन साहब को और Sisodia को भी निपटाया, अब ये sanjay singh को निपटाने चाह रहे हैं। तो एक कहा, एक वो है कि एक घर डाइन भी छोड़ देती है, और इनकी जो पोजीशन है इस समय काफ़ी वैसी है।
तो क्या केजरीवाल, आपने कहा ना कि Sisodia और सत्येंद्र जैन को निपटा दिया, तो केजरीवाल की आखिर ये राजनीति क्या है? क्यों, क्या वो अकेले अपने दम पर राजनीति कर लेंगे? अगर वो तमाम लोगों को साथ लेकर नहीं चलेंगे तो क्या अकेले आपको लगता है कि केजरीवाल का जो सपना है प्रधानमंत्री बनने का वो पूरा होगा कभी?
ऐसा है, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, एक गांव में एक व्यक्ति था जो दिमागी रूप से भी कमज़ोर था, उसके हाथ पैर भी बेकार थे, बेचारे के फालिस हो गया था। दूसरे ग्रुप में भी यही पोजीशन। तो उसने क्या किया कि उसके दोनों लोगों का था कि दोनों परिवार लड़े, दोनों परिवार के लड़ने पे दोनों परिवार के लोग मारे गए काफ़ी। बाद में दोनों परिवार में जो विकलांग और जो कम बुद्धि वाले थे, जब सब मर गए तो वही लोग राजा बन गए। उन्होंने आपस में आधे आधी जगह बांट ली। यही पोजीशन इनकी पोजीशन, ये हर एक को विकलांग कर रहे हैं, पार्टी से निकाल रहे हैं, और इनका ये काम ही है कि हर एक को वो करना, और लास्ट में ये अकेले राज करना चाहते हैं और ये छोड़ेंगे किसी को भी नहीं। हकीकत ये।
तो आपको क्या लगता है कि मध्य प्रदेश में चुनाव है विधानसभा के और आम आदमी पार्टी ने ये कह दिया है कि वो तमाम सीटों पर वहां चुनाव लड़ेगी, तो ये जो बौखलाहट है, ये जो प्रधानमंत्री के लिए अनपढ़ जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना और कहा है कि कम पढ़े लिखे प्रधानमंत्री को कोई भी बेवकूफ़ बना सकता है। और मेरा एक और सवाल मैं ये कहूँगी कि इससे पहले भी प्रधानमंत्री पर कई बार केजरीवाल अटैक कर चुके हैं, लेकिन वो अटैक कितने भारी पड़े हैं ये हमने कई बार देखा है, जहां जमानत जब्त हुई है आम आदमी पार्टी की।
देखिए, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया, मैं भी ये सोच रहा था, बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूँ। ये मध्य प्रदेश में इनका जाने की वजह ये है कि ये एक्चुअली में पंजाब में फेल्योर हो रहा है।
दूसरी बात यह है कि ये राघव चड्ढा को आगे बढ़ाना चाह रहे थे, उनकी भी बढ़ने की अब संभावना ज़्यादा नहीं दिख रही है। अब आप पार्टी एक ख्वाब ये देख रही है कि मध्य प्रदेश, गुजरात में गए, गुजरात में इनकी बहुत बुरी हुआ स्थिति हुई। गुजरात में पार्टी का उनका जो प्रमुख लीडर्स हैं वो सब BJP में चले गए। अब ये आप में इन्होंने कहा है सारी विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, तो उसका मतलब यह है कि जब सारी विधानसभा में चुनाव लड़ेंगे तो इनका नाम होगा। और इनका यह है कि रेस के घोड़े पे टंगड़ी मारिए, मगर टंगड़ी मारने पे रेस का घोड़ा इतनी तेज़ चलता है कि टंगड़ी मारने पे हजारों लोग टंगड़ी मारते हैं और वो गिरते रहते हैं, रेस का घोड़ा आगे बढ़ता रहता है। कभी कभी रेस का घोड़ा, मगर टंगड़ी भी इतनी मजबूत होनी चाहिए। सवाल इस बात का है, तो इसीलिए टंगड़ी मजबूत करने का है। मगर पोजीशन यह है कि यह पार्टी खुद विकलांग हो रही है। ये गुजरात में इनकी यही पोजीशन हुई जहाँ जहाँ है। तीसरा आपको समझ लीजिए, इनकी महत्वाकांक्षा इतना है कि मोदी के खिलाफ ही लड़ने गए थे लोकसभा चुनाव और बड़ी बुरी तरीके से हारे। तो इनका जो ख्वाब है वो एक स्वप्न है, एक दिवा स्वप्न है। और पूरे देश में जब तक कोई राजनीतिक पार्टी नहीं है सब जगह, तब तक नहीं आ सकती। यूपी में भी ये ख्वाब देख रहे हैं, यूपी में भी इन्होंने गठन किया। तो ये वास्तव में इनका एक सपना जो है उसके लिए लगे हुए हैं, कहाँ तक सफल होते हैं।
तो अजय पत्रकार जी का ये कहना है कि ये सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी की बौखलाहट है जो उनके बयानों में साफ तौर पर दिखाई दे रही है। Arvind kejriwal का प्रधानमंत्री बनने का सपना है, लेकिन वो सपना ही रहने वाला है। जिस तरीके की सोच, जिस तरीके की बातें, जिस तरीके के बयान लेकर Arvind kejriwal आगे बढ़ रहे हैं, वो अपने ही साथियों को निपटा रहे हैं और केजरीवाल खुद राजा बनने का सपना देख रहे हैं।